नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं, इसलिए आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप पूरा देखें। जी हाँ दोस्तों, मुझे अक्सर कमेंट बॉक्स में आप लोगों के द्वारा सवाल ये पूछा जाता है कि हम बहुत परेशान हैं और हमारी परेशानी ख़त्म नहीं हो रही। इसलिए दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि आखिर आप लोगों के जीवन में परेशानी की वजह क्या है, ऐसा क्यों है कि सभी बारह राशियों में से सिर्फ आपकी ही एक ऐसी राशि है जिसे बहुत ही दुखों का सामना करना पड़ता है। आपकी हमेशा कद्र क्यों नहीं होती है, आखिर कब होगी आपकी कद्र? इस वीडियो में हम इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको देंगे, साथ ही आपको बहुत सरल उपाय भी बताएंगे जिससे कि आपकी बहुत सारी परेशानियां धीरे-धीरे कम हो जाएंगी। और अगर आपकी भी राशि है तो आप वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि आपकी वायु तत्व की राशि है, भगवान शनिदेव की सबसे प्रिय राशि भी होती है, क्योंकि दोस्तों आपकी राशि के स्वामी भगवान शनिदेव ही होते हैं। और दोस्तों आपके जीवन में सब कुछ शनिदेव ही निर्धारित करते हैं। आपका जीवन शनिदेव की कृपा पर ही चलता है। शनिदेव आपके मालिक हैं और आप उनके सेवक। दोस्तों आप लोग कभी-कभी न्याय करते करते इमोशनली बहुत ज़्यादा थक जाते हैं, ऐसा आपके जीवन में अक्सर देखा गया है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि आखिर किस उम्र में आपके खुलेगी आपकी किस्मत का ताला और आखिर कब मिलेगी आपको सफलता। दोस्तों अगर लाइफ में आप संघर्ष कर रहे हो तो किस्मत बदलने में बहुत समय लगता है। जीवन में संघर्ष काम करने के लिए आपको क्या करना होगा ताकि आपकी लाइफ बन सके, आपका करियर बन सके। दूसरी तरफ ज्योतिष में भी यह कहा गया है कि आपकी राशि काफ़ी ही किस्मत वाली राशि होती है, काफ़ी भाग्यशाली राशि होती है। हम भी यही कहना चाहेंगे कि मनु-, मनुष्य जब जन्म लेता है तो सुख और दुख सबकी ज़िंदगी में आते हैं। ये बात अलग-अलग होती है और किसी को खुशी ज़्यादा मिलती है और किसी को कम मिलते हैं, और किसी को कम ज़्यादा मिलते हैं तो खुशी कम मिलती है। तो ऐसे में यह एक सिक्के के दो पहलू की तरह होती है, ये बात एक तराजू की तरह होती है। दोस्तों यदि आपके जीवन में बहुत अधिक संघर्ष चल रहा है, बहुत अधिक तकलीफें से आप जूझ रहे हैं, तो दोस्तों आप भगवान शनिदेव के कुछ उपाय करके जीवन को काफ़ी सफल अवश्य बना सकते हैं। इसके लिए आपको सुबह उठकर भगवान विष्णु जी को दो तुलसी के पत्ते अर्पित कर दें तथा प्रसाद के रूप में आप उन्हें ग्रहण कर लें। फिर आप खुद ही खुद देखेंगे कि आपकी लाइफ का संघर्ष धीरे-धीरे कम हो जाएगा। एक बार ऐसा करके आप ज़रूर देखें। दोस्तों इसके अलावा अब हम आपको भगवान शनिदेव के कुछ उपाय इस वीडियो में बताएंगे।
आप उन्हें भी आजमा कर उनकी शक्तियाँ भी देख सकते हैं। दोस्तों, हम भी ये जानते हैं कि इस समय आपको घुटन हो रही है, आप खुद को अकेला महसूस कर रहे हैं, आप अपनी पुरानी यादों में खुद को फंसा हुआ देख रहे हैं और ज़िंदगी में थोड़े से ना खुश भी हो चुके हैं। लेकिन दोस्तों, आप विश्वास रखिए, सब ठीक हो जाएगा। ज़िंदगी में परेशानी को पार करने वाली यह बात यहाँ तक आप पहुँचे हैं, तो अगर यह बुरा समय है तो यह भी गुजर जाएगा। हम मानते हैं कि आपकी ज़िंदगी में बहुत कुछ गलत हुआ है। जब तक गलत का सामना आप नहीं करोगे तो सही की पहचान आपको कैसे होगी। ये सारी उलझनें, सारी परेशानियां आपको दुख देने के लिए नहीं, बल्कि आपको कुछ सिखाने के लिए आई हैं। ये परेशानियां, ये उलझनें आपको कुछ बनाने के लिए आती हैं। लोग अपने करियर को लेकर हार मान जाती हैं, टूट जाते हैं। कुछ लोग तो इतनी बुरी तरीके से टूट जाते हैं जैसे कि जीने की उम्मीदें भी खत्म हो चुकी हो। लेकिन दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आपके साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों, मुंह पर लगा देते हैं। किसी एक इंसान को आप अपनी ज़िंदगी जीने का मज़ा बना देती हैं और तब तक आप ही जीवन में खतनी में आ जाते हैं, क्योंकि जिस इंसान के लिए आप अपना सब कुछ छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं वह किसी और चीज़ के लिए आपको छोड़कर चला जाता है, वह किसी और के लिए आपको छोड़कर चला जाता है। क्या आपके साथ ऐसा नहीं होता है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपने अपनी इमेज उस इंसान की नज़रों में गिरा रखी है। जब आप खुद अपने आप को, स्वयं को अपनी वैल्यू नहीं करेंगे तो दूसरा भी तो आपका कोई वैल्यू नहीं करेगा। दोस्तों, आप ज़िंदगी में एक बात हमेशा याद रखिए कि आपका मन जिस काम में है, जो काम करना चाहती हैं, सिर्फ आप उसे ही काम को करें। दुनिया क्या कहती है, क्या कर रही है, क्या करेगी, इस बात को आप बिल्कुल भी फिक्र न करें। आपके अंदर का जो टैलेंट है उस, उसे आप सामने लेकर, दुनिया के सामने लेकर आप ज़रूर आएँ। उसे निकालने के लिए आप अवश्य कोशिश करें, मेहनत करें। आप अपने आने वाले समय में देखेंगे आपको वह सब कुछ मिल गया है जिसका आपने सपनों में अक्सर सोचा था। आपकी राशि के ऐसा अक्सर ये देखा गया है कि आप जिस काम में हाथ डालते हैं वह काम बनी बनाई बिगड़ जाती है। अगर आप नौकरी की तलाश करते हैं तो वह काम आपका पूरा नहीं हो पाता। दोस्तों, इसके लिए आपको एक छोटा सा उपाय करना है। आप दोस्तों जब भी किसी काम की शुरुआत करने जाएं तब आप उस दिन सुबह स्नान करते हैं। सबसे पहले पानी में एक चुटकी हल्दी डाल दें और उसके बाद स्नान करें। दोस्तों, इसके बाद आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। आप स्वयं देखेंगे कि आप जिस काम के लिए घर से बाहर जा रहे हैं और दोस्त जा रहे हैं। और दोस्तों एक बात का आप और ध्यान रखिएगा कि घर से निकलते समय आप अपना दायां पाँव अपने घर के बाहर रखें, यानी कि राइट फुट आप अपने घर के बाहर रखें। इसके बाद जब आप वापस घर से लौट रहे हों तो आप बाएं पाँव यानी कि अपने लेफ्ट फुट को अपने घर पे रखें। इससे होगा क्या? इससे ये होगा कि इस उपाय को करने के बाद आपको सफलता ज़रूर मिलेगी और आप जिस काम के लिए जाओगे वह काम भी आपका पूरा हो जाएगा। दोस्तों वहाँ पर इस उपाय को ज़रूर आजमाइए, क्योंकि कई लोगों ने इस उपाय को आजमाया है और उन्हें उन्होंने हमें कमेंट में भी यह लिखा है कि इस उपाय से उन्हें इस उपाय से काफ़ी फ़ायदा देखने को मिला है। इसलिए आप भी इस उपाय को ज़रूर करिएगा। दोस्तों इसके साथ ही आपके जीवन में थोड़ी सी सावधानी की आवश्यकता है। दोस्तों आप उन लोगों से मत मिलिए जो आपको जो आपको जीवन में ढकेलना चाहते हैं। आप उन लोगों का साथ छोड़ दीजिए जिन्होंने आपके साथ बुरा किया है, क्योंकि दोस्तों अब आप अपने सोचने का वक्त आ गया है। आप अपने बारे में सोचिए और अपने बारे में करने का समय आ गया है। अब आपके एक्शन लेने का समय आ गया है। दोस्तों उन लोगों का साथ भी आप छोड़ दीजिए जो बुरे वक्त पर आपके साथ नहीं होते हैं। आप उन लोगों का साथ हमेशा दिए जो आप उन लोगों के साथ आप हमेशा डट कर खड़े रहे, लेकिन जब आपके बुरे वक्त पर आया तो वह आपके साथ खड़े नहीं रहते हैं। जब आपकी बारी आती है तो आपको मुश्किलों का समय, मुश्किल समय से गुजरना पड़ता है। जब आप तकलीफ़ों में होते हैं तब ऐसे सारे लोग आपके ऊपर नज़र भरकर भी आपको नहीं देखते हैं और कोई ना कोई बहाना बना देते हैं। और हमारी आपसे यही सलाह होगी कि आप ऐसे लोगों से रिश्ता ख़त्म कर दीजिए, उन लोगों से रिश्ता तोड़ दीजिए, चाहे उनमें कोई भी आपका दोस्त हो, आपका रिश्तेदार हो, आपका कोई करीबी हो, उससे आप दूरी बनाकर चलिए। क्योंकि दोस्तों जब आप दूरी बना लेंगे तो ऐसे लोगों से तो उस इंसान को भी आप एहसास होगा, वह सोचेगा कि यह हमारे बिना रह नहीं सकता और यह हमारे बिना सब कुछ कर सकते हैं। क्योंकि अक्सर लोगों के दिल में ऐसा घमंड आ जाता है कि अगर आप उनसे बातचीत करते हैं, उनसे मिलने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में घमंड करने लगते हैं। दोस्तों इस बातों को थोड़ा सा आप ज़िंदगी में थोड़ा ध्यान रखिए, थोड़ा सा आप सावधान रहिए, सतर्क रहिए। इसके अलावा जो आपको हम उपाय बता रहे हैं आप उसे ज़रूर अपनाइएगा। अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि आखिर किस उम्र में खुलेगी आपकी राशि की किस्मत। जी हाँ, किस उम्र में आपको मिलेगी सफलता? आपको अवश्य मिलेगा सफलता, तो आपको अवश्य मिलेगा। अगर आप मेहनत नहीं करते हैं, भाग्य के भरोसे बैठ जाते हैं, भगवान हमारे घर में कुछ पैसा फेंक देगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आपको मेहनत तो करनी ही होगी। अपने कर्मों को तेज़ी से तेज गति से रफ्तार आपको आगे बढ़ाना ही होगा। हर कार्य को आपको सोच समझ कर करना ही होगा। वही काम करना होगा जिसमें आपका इंटरेस्ट है, जो आप कर सकते हैं। दुनिया की परवाह ना करें। हम आपसे फिर दोबारा वही कहते हैं, किसी बात की आप परवाह ना करें, सिर्फ वही काम करें जो आपको अच्छा लगता है, जिसमें आप सफल हो सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि 27, 32, 57 ये तीन ऐसे साल हैं, 27 वर्ष, 32 वर्ष या 57 वर्ष। ये इन लोगों को मकान का लाभ ज़रूर मिलता है और यह लोग विवाह के बाद खूब संपत्ति भी कमाते हैं। यह संपत्ति खरीद सकते हैं। विवाह के बाद इनको अधिक संपत्ति का लाभ मिलता है। और यदि आपको लगता है कि आपके जीवन में सब कुछ कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, तो दोस्तों संपत्ति का लाभ प्राप्त करने के लिए आपको हर शनिवार के दिन सरसों के तेल का दीपक पीपल के पेड़ के नीचे लगाना चाहिए। यह आप पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जला रहे हैं तो इससे आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। दोस्तों बता दें कि इस राशि के जो लोग होते हैं वह आपस में धन का लाभ बहुत ज़्यादा प्राप्त होता है। यह वर्ष होता है 19, 22, 28 और 48 वर्ष। इनमें से जो है यह बहुत ही ये धन की प्राप्ति करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। आपके जीवन की उन सभी समस्याओं का समाधान भी होने वाला है और किसी भी नए कार्य को करने के लिए यह उम्र बेहतरीन होती है। आपको इस उम्र में किसी महिला की तरफ से धन की प्राप्ति हो सकती है या फिर किसी स्त्री पक्ष की तरफ से आपको यह आकस्मिक धन प्राप्त हो सकता है। इस उम्र में बड़े धन लाभ के योग बनते हैं। अगर आपको लगता है कि आपको अभी तक उम्र गुजरन आने के बाद भी आपको अभी तक अपने जीवन में काफ़ी संघर्ष करना पड़ रहा है, आपको तरक्की नहीं मिल रही है, धन लाभ नहीं हो रहा है, आपकी उम्र गुजर चुकी है, गुजर रही है और आपको कुछ भी हासिल नहीं हो रहा, आप लोग हर सवेरे सुबह सुबह आप भगवान सूर्य को भगवान सूर्य को जल अवश्य अर्पित करें। और दोस्तों अपने जल में आप थोड़ी सी मिश्री भी अवश्य मिला दें और भगवान सूर्य को सच्चे दिल से आप जल को अर्पित करें और मन ही मन आपके जो मनोकामना है, जो इच्छा है, आप भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाते हुए बोल दीजिए। इससे आपके ग्रह मजबूत होंगे और आपके साथ होने वाले खर्चे भी कम हो जाएंगे। इसके साथ ही एक बड़ा उपाय हम आपको बता देते हैं, अगर आपको कामयाबी हासिल करनी है तो दोस्तों गुरुवार के दिन केले का दान करें। उसे तो एक चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिए कि आप केवल एक केले का दान कभी मत करिएगा, हमेशा 2, 4 या 6 केलों का एक साथ आप दान करें। ऐसा करने से आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। इससे आपके धन की बचत भी होगी और धन प्राप्त होगा। दोस्तों, इसके साथ ही मंगलवार के दिन आप अपने आंखों में काजल भी लगा सकते हैं। इससे आपको अपनी नौकरी और व्यवसाय में लाभ देखने को मिलेगा। यदि नौकरी नहीं मिल रही है तो ऐसा करने से जल्दी ही आपको नौकरी भी अवश्य मिलेगी। साथ ही व्यवसाय में भी आपको अच्छी खबर मिलेगी और धन की प्राप्ति अवश्य होगी। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिख दें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और बताएं कि क्या मैंने जो बताया वो आपके साथ हो रहा है या नहीं। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं दूसरी वीडियो में ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय माँ विंध्यवासिनी।